बाहर कुछ gardening करने आई थी गार्डन में और देखो फिर क्या हुआ।
बहुत मज़ा आ रहा है, बारिश हो रही है, रात के साढ़े आठ बज रहे हैं और अभी भी लाइट है क्योंकि सन सेटिंग हो रही है। सनसेट होता है अराउंड एट फोर्टी फाइव रात को। इतना खूबसूरत लग रहा है और मैं बीच बीच में जाके थोड़ा बारिश में भीग के आती हूँ <laughs> क्योंकि अभी मैंने डिनर बनाना है। <laughs> मेरा डिनर तो रेडी है, पर I am just waiting for my husband. Dinner ready है, पर वो चपाती बनानी है ना, सारा कुछ तैयार है, वो जब आएंगे तो गरम गरम बनाऊंगी। तो तब तक मैं थोड़ा पानी में ना ज़रा बाहर हल्की हल्की बारिश हो रही, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। पहले तो मैं इसके नीचे छुप के खड़ी हुई थी, अभी मैं जाती हूँ, अगर वो आ गए तो बोलेंगे तेरे को क्या है, <laughs> क्यों बारिश में भीग रही, बीमार होना है। पर मैं जा रही हूँ, ठीक है। थोड़ा सा हाँ देखो, वाह इतना मज़ा आ रहा है ना, हल्की हल्की बारिश, बूंदाबांदी हो रही है, बहुत मज़ा आ रहा है। I love बारिश, इतनी अच्छी लगती है मुझे बारिश ना, बहुत मज़ा आता है। मैं तो कहती तेज़ आए और मैं भीग जाऊँ, नहा लूँ। ये देखो पीछे सन सेटिंग हो रही है और सारा पानी मेरे फ़ोन पे भी पड़ रहा है, छोटी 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 बूंदें मेरी फ़ोन पे पड़ रही हैं, पर बहुत अच्छा लग रहा है ग्रीनरी देख के, इतना मज़ा आ रहा है। ओह बेल होगी,
कोई बात नहीं, बेल हुई थी, पार्सल वाला था। पर मैं तो इस बारिश को एंजॉय करने वाली हूँ। आप भी इसकी आवाज़ सुनो, जो एक नेचुरल साउंड होती है ना, बड़ी मज़ेदार होती है। आप भी इंजॉय करो और सुनो। तब तक मैं थोड़ा आपको गार्डन भी दिखाती हूँ, सन सेटिंग देखो, बस इंजॉय करो प्लीज़, आवाज़ सुनो। ज़्यादा तेज़ तो नहीं हुई बारिश, पर बहुत मज़ा आया। पर चलो मैं थोड़ी सी बाकी की gardening कर लूँ, क्योंकि कल Friday है, कल हमारे बिन कलेक्शन डे है, सारा बिन जाएंगे। तो ये देखो हमने काफ़ी gardening भी करी है आज। और सन सेटिंग देख के तो वाह वाह वाह, ये मेरा फेवरेट है, सनराइज़ एंड सनसेट। बहुत ही खूबसूरत मंज़र होता है, beautiful, just enjoy. Next day Friday, आज का दिन बहुत मज़ेदार होने वाला है क्योंकि आज है हमारे विक्रांत का sports day. तो हम लोग सब जा रहे हैं उसका sports day देखने। ये देखो छोटू जी हमारे, ये डैडा के शोल्डर पे बैठे हुए हैं, शोल्डर हार्नेस के ऊपर, वो तो खूब एंजॉय करता है।
और हम सब लोग जा रहे हैं, आज गर्मी है, मौसम बहुत अच्छा है, टेम्परेचर काफ़ी हाई है हमारी कंट्री के हिसाब से 27 डिग्री है, पर काफ़ी गर्म है और धूप बड़ी तीखी लगती है। जब यहाँ धूप निकलती है तो वो थोड़ी तीखी वाली धूप होती है, पर कुल मिला के अच्छा वेदर है क्योंकि ऐसा वेदर हमें कभी-कभी देखने को मिलता है। तो हमने कार पार्क करी काफ़ी दूर और वॉक करके आ रहे हैं क्योंकि कार पार्किंग फुल हो रहा था ऑलमोस्ट, सब पेरेंट्स आ रहे थे। तो हम भी अब उस तरफ चल रहे हैं जहाँ पर sports day हो रहा है, द ब्यूटीफुल sports day. ये देखिए बहुत बहुत बड़ा बिग स्पोर्ट्स सेंटर है, पार्क है पीछे। ये स्पेशली स्कूल के बच्चों के लिए होता है। यहाँ पे पूरे इन्होंने प्रबंध कर रखा है पूरा पानी वानी का एवरीथिंग। अब ये देखो हमने अपने छोटे को छोड़ दिया है खुला। <laughs> अब देखो ये खुला है तो भागेगा, इसको पकड़ना बड़ा मुश्किल है फिर। इस ये कहता है बस मुझे एक बार छोड़ दो, तो ये सब बच्चों के बीच चला गया अपने भाई को देख के, और उनकी टीचर ने भी उसको उठा लिया। तो वो कहती है बड़ा क्यूट है। <laughs> वो जब भी स्कूल जाता है अपने ब्रदर को लेने भी, पिक करने अपनी मम के साथ, तो ज़रूर इसकी टीचर इसको पिक करती है। तो ये इनकी डिफरेंट डिफरेंट गेम्स हो रही हैं, बच्चों की बहुत इंजॉय करा। ये ग्रीन कैप में <clears throat> हमारे हैं शहजादे बड़े वाले, और काफ़ी लोग देख रहे हैं। मैं तो एक पेड़ के नीचे आके खड़ी होगी क्योंकि धूप इतनी ज़्यादा तीखी है, मेरी बर्दाश्त से बाहर होती है। तो मैं तो वहाँ आकर एक जगह नीचे खड़ी हो गई हूँ। और ये ग्रीन कैप में है मेरा विक्रांत, मेरे बड़े वाला ग्रैंडसन। तो बहुत सारी गेम्स थी, मैंने तो बहुत इंजॉय करा। बच्चों की कंसंट्रेशन मोस्टली ये थी कंसंट्रेशन गेम्स के बच्चे कैसे कंसंट्रेट करते हैं, अगर बॉल है उसको कैसे, तो you have to just concentrating, है ना, ध्यान रखना है कि बॉल कहाँ से कैसे निकालनी है, टच ना करें। तो वो बच्चों को ये सब सिखाते हैं। ये भी कंसंट्रेशन वाली है कि बॉल गिरे नहीं आपकी, भागना भी है और माइंड जो है वो बॉल पे होना चाहिए। तो इस तरह से बड़ा मज़ा आ रहा था। और ये है उससे एक अगले दिन मंडे की हम गए थे London, Hounslow, not Southall, ये एक और जगह है हाउंसलो, जहाँ हम गए थे। वहाँ की ये मार्केट देखकर मज़ा आ गया। इतनी fresh vegetables, हर तरह की वेजिटेबल थी वहाँ पे। आप मतलब टच भी करते ना तो मज़ा आ जाता है कि इतनी फ्रेश। तो ये हमने बहुत इंजॉय करा। आप देख सकते हो हर तरह की वेजिटेबल्स हैं यहाँ पे। तो हमने उस दिन यहाँ पे खाना खाने गए थे, इंडियन खाना। तो ये देखो टमाटर, क्या चीज़ नहीं थी। उसके बाद हम पहुँचे पान की शॉप पे और हमने पान बनवाया और पान खाया आफ्टर डिनर। बड़ा मज़ा आया क्योंकि पान बड़े मज़े वाला, गुलूकंद वाला था और बहुत सारे पान पैक भी करवाए। बहुत तरह की मिठाई थी, देसी लड्डू, मोतीचूर लड्डू, पिन्नियाँ, जो भी मिठाई होती है, बहुत तरह की मिठाई थी।
पर मिठाई मेरे घर पहले ही पड़ी हुई थी तो हमने नहीं खरीदी यहाँ से। <laughs> हमने सिर्फ पान खरीदने गए थे। बहुत मज़ा करा। ये देखो अब तरह तरह की चाट, पापड़ी, चटनीज़ और वो पता नहीं बॉयल करे हुए थे पोटैटोज़ भी और ये वेजिटेरियन फ़ूड, एक कॉर्नर था इनका वेजिटेरियन फ़ूड का, नॉन वेज, बहुत मज़ा आया। और ये रहा फालूदा, ठंडा ठंडा फालूदा, बहुत सारी चीज़ें थी और पान को एंजॉय करा।